नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं PARUL TYAGI और आप देख रहे हैं हमारा खास show good morning India. Good morning India में खबरों का रुख कर लेते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अगले साल होने वाले पांच राज्यों के विधानसभा चुनावों के मद्देनजर मंत्रियों को संबंधित राज्यों की परियोजनाओं को समय पर पूरा करने का निर्देश दिया है। उन्होंने खास तौर पर uttar pradesh में पूरी ताकत झोंकने का साफ संदेश दिया है। ऐसे में प्रधानमंत्री कार्यालय के सूत्रों के मुताबिक पीएम ने इसी हफ्ते चुनावी राज्यों से जुड़ी परियोजनाओं की समीक्षा के बाद इस आशय का निर्देश जारी किया है और ऐसे में पीएम अगले महीने एक बार फिर से चुनावी राज्यों से जुड़ी परियोजनाओं की प्रगति की समीक्षा भी करेंगे। वहीं पश्चिमी uttar pradesh में सियासी नुकसान की आशंकाओं के बीच पीएम मोदी 14 अगस्त को बता दें जाट राजा महेंद्र प्रताप सिंह राज्य विश्वविद्यालय का शिलान्यास उन्होंने किया था और ऐसे में अगले साल की शुरुआत में uttar pradesh, Uttarakhand, गोवा, पंजाब और मणिपुर में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं और इन्हीं राज्यों में से पीएम का मुख्य फोकस uttar pradesh होगा। दरअसल कृषि कानून के खिलाफ जारी आंदोलन में जाट बिरादरी की अग्रणी भूमिका की वजह से बीजेपी के लिए पश्चिमी uttar pradesh में असहज स्थिति बनी हुई है। इसीलिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ये सख्त निर्देश दिए हैं और कहा है कि सभी परियोजनाओं को जो है वो खत्म कर लिया जाए समय से पहले। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने राष्ट्रीय पोषण महीने का शुभारंभ किया है और इसके तहत बाराबंकी में भी कार्यक्रम आयोजित किया गया। बता दें, जिले में इस साल पोषण माह के दौरान पोषण वाटिका की स्थापना के लिए पौधारोपण अभियान और सैम वेब मैम बच्चों के चिन्हीकरण का विशेष फोकस किया जाएगा। इस दौरान बच्चों, किशोरों, बालिकाओं और महिलाओं को केंद्रित करते हुए योग सत्रों की आयोजन भी किया जाएगा और ऐसे में पोषण संबंधी प्रचार प्रसार सामग्री और अनुरूपक पोषाहार आदि का वितरण भी किया जाएगा। इसके अलावा जिले में तीन विभागों के सहयोग से एक करोड़ चौरासी लाख से बने तेईस आंगनबाड़ी केंद्रों का मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने वर्चुअली शुभारंभ किया और ऐसे में कार्यक्रम में पहुंचे विधायक और अधिकारियों की मौजूदगी में उनका लोकार्पण भी किया गया। वहीं सीएम योगी की सौगात के बाद अब जिले में विभाग के पास आंगनबाड़ी केंद्रों के निजी भवनों की संख्या करीब बारह सौ हो गई है, जबकि जिले में तीन जिले में हजार से ज्यादा जो है आंगनबाड़ी केंद्र संचालित हैं। वहीं इस मौके पर कई बच्चों का अन्नप्राशन भी किया गया। साथ ही पोषण आहार का वितरण समेत आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों को सम्मानित भी किया गया। बता दें, सरकार के इस पहल से सभी लाभार्थी काफी खुश दिखे और सरकार का धन्यवाद भी करते हुए नजर आए। इस कार्यक्रम को सप्ताहवार किया जाएगा और ऐसे में जिसमें पहले सप्ताह में सात सितंबर तक आंगनबाड़ी केंद्रों, स्कूलों, पंचायत भवन और अन्य सरकारी भवनों के खाली भूमि पर पोषण वाटिका विकसित करने को पौधारोपण कार्यक्रम, द्वितीय सप्ताह आठ से पंद्रह सितंबर तक योग और आयुष कई लक्षित समूह, गर्भवती महिलाओं और बच्चों को साथ ही किशोरियों के लिए योग सेशन का आयोजन किया जाएगा। और ऐसे में तीसरा सप्ताह जो होगा वो सोलह सितंबर से तेईस सितंबर तक मनाया जाएगा, जिसमें बता दें जनपदों में आंगनबाड़ी लाभार्थियों को न्यूट्रिशन किट, आईसीसी सामग्री का वितरण और चौथे सप्ताह को चौबीस सितंबर से तीस सितंबर तक मनाया जाएगा, जिसमें सैम बच्चों की पहचान को सघन अभियान, पोषण युक्त खाद्य पदार्थ का वितरण किया जाएगा।
सर मेरा मैं आंगनबाड़ी वर्कर सिरमौर ब्लॉक गोवा से हूँ और मेरे यहाँ एक बाल विकास पुस्तकालय से हम लोगों को कार्यकर्ती के तौर पे रखा गया है कि हम लोग बच्चों को कुपोषित बच्चों को हम सुपोषित करने में अपनी पूरी लगन और से मतलब पूरी लगन से काम करते हैं और उन लोगों के देख रेख करते हैं, घर घर जा करके उनका भ्रमण करके डोर टू डोर उन लोगों को समझाते हैं। अब कोरोना काल में डोर टू डोर ही सारा कवर हो रहा है और उसी दौरान पे अब बहुत मेहनत और लगन से करना पड़ता है कि बच्चा कुपोषित ना होने पाए।
सरोवर नगरी नैनीताल में प्रदेश के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के आगमन को लेकर तैयारियां बहुत जोरों शोरों से चल रही हैं और इसी को लेकर जिलाधिकारी धीरज सिंह गर्ब्याल ने संबंधित अधिकारियों के साथ कार्यक्रम स्थल पंत पार्क का स्थलीय निरीक्षण भी किया। बता दें आपको, मुख्यमंत्री सरोवर नगरी नैनीताल में लगभग सौ करोड़ से ज्यादा की विकास परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास करेंगे। तो बता दें, सीएम पुष्कर सिंह धामी नैनीताल जाएंगे, जहां पर वो सौ करोड़ की योजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास करेंगे, जिसकी तैयारियां हैं जो जोरों जो, शोरों से चल रही हैं। और ऐसे में निर्देश भी अधिकारियों को दे दिए गए हैं तैयारियों को लेकर और ऐसे में सीएम के आगमन को लेकर कोई भी कमी न रहे, इसका खास तौर पर ध्यान रखा जा रहा है।
टोक्यो पैरा ओलंपिक में सिल्वर मेडल जीतने वाले जेवर के गोविंदगढ़ गांव के रहने वाले प्रवीण कुमार वापस लौट आए हैं। जी हां, दिल्ली के इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर जेवर के विधायक ठाकुर धीरेन्द्र सिंह ने शॉल ओढ़ाकर उनका स्वागत किया और धीरेन्द्र सिंह प्रवीण कुमार के माता-पिता के साथ आईजीआई एयरपोर्ट पर उनकी अगवानी के लिए पहुंचे थे और ऐसे में प्रवीण कुमार ने टोक्यो पैरा ओलंपिक में ऊंची कूद में सिल्वर मेडल जीता है। बता दें, उनकी जीत के बाद से ही जनपद में जश्न का माहौल है, लोग काफी उत्साहित हैं, खुश हैं और उनके घर पर बधाइयों का तांता लगा हुआ था। ऐसे में प्रवीण कुमार ने बीते शुक्रवार की सुबह ऊंची कूद प्रतियोगिता में शानदार प्रदर्शन किया था और रजत पदक हासिल कर लिया था, जिसके बाद से ही गौतम बुद्ध नगर में खुशी का माहौल है और उनके घर पर बधाई देने वालों की लंबी लंबी लाइनें लगी हुई हैं। वहीं विधायक धीरेन्द्र सिंह उनके माता-पिता से मिलने गोविंदगढ़ स्थित प्रवीण कुमार के घर पर पहुंचे थे और ऐसे में विधायक ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से प्रवीण के माता-पिता की फोन पर बातचीत भी करवाई थी। पूरे जनपद के लोगों को अपने इस लाल का इंतजार है और ऐसे में टोक्यो पैरा ओलंपिक में पुरुषों की हाई जंप में ग्रेटर नोएडा के निवासी दिव्यांग प्रवीण कुमार ने सिल्वर मेडल जीतकर विश्व में दूसरा स्थान बनाया है। बताते हैं, शुक्रवार की सुबह मुकाबले के दौरान उन्होंने दो दशमलव शून्य सात मीटर की कूद लगाई और पुरुष हाई जंप टी फोर्टी फोर वर्ग में ग्रेट ब्रिटेन के ब्रूम जोनानाथ को उन्होंने दो दशमलव एक शून्य मीटर की कूद लगाकर स्वर्ण पदक और पोलैंड के एक खिलाड़ी ने दो दशमलव शून्य चार मीटर की कूद लगाकर स्पर्धा का ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया था। तो ऐसे में अब जो है मेडल जीत कर प्रवीण कुमार भारत वापस लौट आए हैं। एयरपोर्ट पर उनका भव्य स्वागत किया गया। तस्वीरें आप देख सकते हैं किस तरह से विधायक खुद उनको लेने वहां पर पहुंचे थे और ऐसे में काफी खुशी का माहौल पूरे गौतम बुद्ध नगर में देखा जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के निर्देश पर 11 सितंबर को अंबेडकर नगर जिले में राष्ट्रीय लोक अदालत का आयोजन किया जाएगा। बता दें, इस लोक अदालत में बैंक लोन की रिकवरी के मामले में कम से कम ब्याज के साथ साथ अपराध से संबंधित छोटे छोटे मुकदमों में कम से कम जुर्माना लेकर तत्काल निस्तारण कर दिया जाता है और इसके अलावा जमीनों से संबंधित दशकों से चले आ रहे मुकदमों को भी सुलह समझौते के आधार पर निस्तारित किया जाता है। वहीं बता दें, पारिवारिक विवाद के मामलों में भी पति पत्नी के बीच सुलह समझौता कराकर इन मामलों को अंतिम रूप से निस्तारित किया जाता है। तो ऐसे में राष्ट्रीय लोक अदालत का आयोजन जो है वो अम्बेडकर नगर जिले में होगा और 11 सितंबर को ये आयोजन किया जाएगा। ऐसे में तमाम छोटे-छोटे जो मामले होते हैं उनका वहीं पर निस्तारण जो है वो कर दिया जाता है।
बैंक रिकवरी वाद जितने भी होते हैं उस प्रकार के मुकदमे, जैसे आ, किसी ने अगर ऋण लिया, निचले तबके के लोग, किसान भाई हमारे जो होते हैं, उन लोग बहुत सारे लोग ऋण लेते हैं और उन पे ब्याज लग के बहुत ज़्यादा वो हो जाता है। तो इस दिन क्या होता है कि हमारे न्यायालय में सारे बैंक्स वाले आते हैं और आपको कम से कम दरों पर वो प्रयास करते हैं कि जो भी मुकदमा है, जो भी ऋण है, उसको कम से कम करके आपको उस दिन उससे छुटकारा दिला देते हैं। दूसरी चीज़, जितने भी आपराधिक शमनीय वाद हैं, छोटे-छोटे मुकदमे जैसे मारपीट के मुकदमे, इस तरह से न्यायालय उस दिन कम से कम जुर्माने पे मुकदमों का निस्तारण कराती है। इसके अलावा सुलह समझौता के बहुत सारे वाद होते हैं। देखा जाए अमूमन सत्तर पचहत्तर से मुकदमे चले आ रहे होते हैं, लेकिन वो निस्तारण नहीं होते। तो इस दिन हमारे न्यायिक अधिकारीगण ये प्रयास करते हैं कि जो भी मुकदमा है सुलह के आधार पे इसको निस्तारण किया जा सके।
कहीं राहत कहीं सख्ती। जी हां, कोरोना के खिलाफ देश में टीकाकरण की जंग अभी भी जारी है और लगातार देश जो है वो हर बीतते दिन रिकॉर्ड बना रहा है टीकाकरण में। अब तक देश में बता दें करीब 70 करोड़ लोगों को वैक्सीन की कम से कम एक डोज लग चुकी है और इनमें से 16 करोड़ लोगों को सेकेंड डोज दी जा चुकी है। और जैसे जैसे टीकाकरण के आंकड़ों में तेजी आ रही है, राज्यों की ओर से कोरोना गाइडलाइंस में पहले के मुकाबले थोड़ी ढील भी दी जा रही है। कई राज्यों ने यात्रा से जुड़े नियमों में ढील दी है और दोनों डोज लगवा चुके लोगों को आरटीपीसीआर रिपोर्ट के नियम से छूट दी जा रही है। इसके साथ ही कई राज्यों ने पूरी तरह से वैक्सीनेटेड या फिर कम से कम एक डोज लगवा चुके लोगों के लिए क्वारंटीन नियमों में भी ढील दी है। और साथ ही आपको बता दें कि अब जो है कोरोना के मामले जिस तरह से घट रहे हैं और जैसे जैसे वैक्सीनेशन का स्तर धीरे धीरे बढ़ रहा है, उसको देखकर तमाम राज्य जो हैं वो अपने अपने बल पर ढील देते हुए नजर आ रहे हैं। कहीं राहत कहीं सख्ती। जी हां, चलिए अब आपको ग्राफिक्स के जरिए समझाते हैं कि किन किन राज्यों में आरटीपीसीआर टेस्ट जरूरी है और कहां कहां पर राहत है और कहां कहां पर सख्ती है। अंडमान में बता दें कम से कम 48 घंटे पुरानी रिपोर्ट जो है आरटीपीसीआर की वो दिखानी होगी, यानी कि अंडमान निकोबार आपको जाना है तो ये दिखाना होगा। वहीं छत्तीसगढ़ की बात कर लें तो कम से कम छियानवे घंटे पुरानी आरटीपीसीआर दिखानी होगी। झारखंड में कम से कम बहत्तर घंटे पुरानी आरटीपीसीआर रिपोर्ट दिखानी होगी। लद्दाख की बात कर लें तो लद्दाख में भी छियानवे घंटे पुरानी ये आरटीपीसीआर रिपोर्ट जो है वो दिखानी होगी। मिजोरम की बात कर लें तो अड़तालीस घंटे पुरानी आरटीपीसीआर दिखानी होगी या आरएटी टेस्ट और आरटीपीसीआर टेस्ट कराना होगा। वहीं त्रिपुरा की बात करें तो बहत्तर घंटे पुरानी रिपोर्ट जो है दिखानी होगी।
और असम मेघालय पहुंचने पर टेस्ट करवाना होगा और असम के लिए आपके पास पुरानी आरटीपीसीआर रिपोर्ट या फिर दोनों वैक्सीन डोज लगवा लेना बहुत जरूरी है अगर आप असम और मेघालय जा रहे हैं। वहीं चंडीगढ़, केरल, पंजाब, राजस्थान, सिक्किम में बहत्तर घंटे पुरानी आपको रिपोर्ट दिखानी होगी और इसके साथ आरटीपीसीआर नेगेटिव रिपोर्ट होनी चाहिए और अगर वैक्सीन की एक डोज लगी हुई है तो राजस्थान में रिपोर्ट की जरूरत नहीं है। यानी कि देखिए ग्राफिक्स के जरिए हम लगातार आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं कहां पर क्या नियम है। वहीं गोवा, महाराष्ट्र, मणिपुर, Uttarakhand में बहत्तर घंटे पुरानी रिपोर्ट दिखानी होगी और नेगेटिव रिपोर्ट होनी चाहिए या फिर वैक्सीन का जो आपका सर्टिफिकेट है दूसरा डोज पंद्रह दिन पहले लगी हो ये जो है वो दिखाना होगा। गोवा के लिए चौदह दिन पहले का। वहीं नागालैंड की बात कर ली जाए तो बहत्तर घंटे पुरानी रिपोर्ट आरटीपीसीआर नेगेटिव रिपोर्ट दिखानी होगी और अगर वैक्सीन की सिर्फ एक डोज लगी है तो सात जो है उनको क्वारंटीन किया जाएगा। साथ ही गुजरात में अगर आप जा रहे हैं तो गुजरात के सूरत जा रहे हैं तो आपको जो है वैक्सीन के दोनों डोज लगे हों या फिर आपके पास बहत्तर घंटे पुरानी रिपोर्ट जो है वो होनी चाहिए। वहीं आरटीपीसीआर रिपोर्ट होनी चाहिए। बाकी राज्यों में कहीं भी ऐसा नियम नहीं है। यानी कि देखिए ग्राफिक्स के जरिए ये तमाम चीजें बता रहे हैं। जम्मू कश्मीर की बात कर ली जाए तो श्रीनगर में अगर आपके पास आरटीपीसीआर रिपोर्ट नहीं है तो आपको आरएटी टेस्ट करवाना होगा। यानी कि अब श्रीनगर आपको जाना होगा तो ये टेस्ट कराना होगा और साथ ही रिपोर्ट नहीं है तो आपको आरएटी टेस्ट कराना होगा। तो ये तमाम जो चीजें हैं और आपको बता दें बहत्तर घंटे पुरानी रिपोर्ट आरटीपीसीआर की देनी होगी। और साथ ही तमिलनाडु अगर आप केरल से तमिलनाडु जा रहे हैं तो बहत्तर घंटे पुरानी आरटीपीसीआर रिपोर्ट देनी होगी और ऐसे में पुरानी आरटीपीसीआर रिपोर्ट देनी होगी। वहीं वैक्सीन के दोनों डोज ले चुके लोगों को इस नियम से छूट दी जाएगी। अगर आपने वैक्सीन लगवा ली है तो आपको आरटीपीसीआर नहीं कराना होगा। अगर पश्चिम बंगाल, पुणे, मुंबई और चेन्नई की बात कर ले तो वहां से जाने वाले यात्रियों के लिए बहत्तर घंटे पुरानी रिपोर्ट आरटीपीसीआर रिपोर्ट दिखाना जरूरी होगा। और इसके साथ ही वैक्सीन के दोनों डोज ले चुके लोगों को इस नियम से छूट दे दी जाएगी कि अगर आपने वैक्सीन की दोनों डोज लगवाई है तो आपको छूट होगी। वहीं आंध्र प्रदेश, बिहार, दिल्ली, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश की बात कर ली जाए तो इन सब राज्यों में मध्य प्रदेश, उड़ीसा और तेलंगाना भी इसमें शामिल हैं। इन सब राज्यों में जो है आपको आंध्र प्रदेश, बिहार, दिल्ली, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, ये वो तमाम राज्य हैं जहां पर अलग अलग नियम जो हैं वो लागू किए गए हैं। और ऐसे में मध्य प्रदेश, उड़ीसा और तेलंगाना सहित बता दें कि यात्रियों को लिए बहत्तर घंटे पुरानी रिपोर्ट आरटीपीसीआर रिपोर्ट दिखाना अनिवार्य होगा। वहीं ऐसे में वैक्सीन के दोनों डोज ले चुके लोगों को इस नियम से छूट दे दी जाएगी। वहीं अगर uttar pradesh की बात कर ली जाए तो uttar pradesh में क्या नियम है वो भी आपको बता देते हैं। uttar pradesh में महाराष्ट्र और केरल से आने वाले यात्रियों को आरटीपीसीआर नेगेटिव रिपोर्ट जो है वो लाना अनिवार्य है। और अगर आप सिक्किम, मणिपुर या फिर नागालैंड, केरल, मेघालय, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा और महाराष्ट्र से लखनऊ जा रहे हैं तो आपको छियानवे घंटे पुरानी रिपोर्ट की आवश्यकता है। और अगर आप वाराणसी या बरेली जाना चाहते हैं तो आ, या तो आपको वैक्सीन के दोनों डोज लगे हुए हों या फिर आपके पास बहत्तर घंटे पुरानी आरटीपीसीआर नेगेटिव रिपोर्ट होनी चाहिए। वहीं दिल्ली से अगर आप कानपुर आने वाले हैं तो ऐसे में वहां पहुंचने के बाद टेस्ट करवाना अनिवार्य होगा। साथ ही कुछ राज्य ऐसे हैं जहां पर यात्रा करने के लिए कोई प्रतिबंध नहीं है। इसमें आंध्र प्रदेश, बिहार, दिल्ली, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और मध्य प्रदेश, उड़ीसा और तेलंगाना शामिल हैं, जहां पर कोई नियम नहीं है। वहीं आपको ये भी बता देते हैं कि किन राज्यों में यात्रा करने के लिए किसी भी तरह का कोई प्रतिबंध नहीं है। अगर अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों के लिए क्या नियम है ये भी आपको बता देते हैं। कोविड नाइन्टीन के नए रूपों के डर के मद्देनजर दक्षिण अफ्रीका, बांग्लादेश और चीन सहित सात देशों से भारत आने वाले यात्रियों के लिए आरटीपीसीआर जांच को अनिवार्य कर दिया गया है। ऐसे में केंद्र की ओर से ये जानकारी दी गई है। वहीं आपको बता दें कि दक्षिण अफ्रीका, बांग्लादेश और ये तमाम राज्य जो हैं जिन्होंने अलग-अलग गाइडलाइंस जो हैं वो जारी की हैं। वहीं दक्षिण अफ्रीका, बांग्लादेश और चीन, मॉरिशस, न्यूजीलैंड और जिम्बाब्वे ऐसे देश हैं जहां पर अलग-अलग तरह की गाइडलाइंस जो हैं वो जारी की गई हैं। यानी कि कहीं पर छूट दी गई है तो कहीं पर सख्ती अभी भी बनी हुई है। तमाम राज्य जो थे जहां पर गाइडलाइंस क्या थी वो ग्राफिक्स के जरिए हमने आपको, अ, समझाने की कोशिश की। ऐसे में अब जाहिर तौर पर उम्मीद है कि कहां पर क्या गाइडलाइंस है ये बहुत आसानी से आपको समझ आ गया होगा। मौसम विभाग ने जारी किए गए अपने बुलेटिन में बताया है कि आने वाली 11 सितंबर को बंगाल की खाड़ी के आसपास कम दबाव के क्षेत्र बन सकते हैं। ऐसे में मौसम विभाग ने दिल्ली एनसीआर में बुधवार को हल्की, जबकि इसके बाद अगले 5-6 दिन तेज बारिश होने की संभावना जताई है। बारिश बता दें यहाँ सप्ताह भर दिल्ली में मानसून की बारिश का एक दशक पुराना रिकॉर्ड भी तोड़ सकता है। लगातार बारिश से उमस भरी गर्मी से कम होगी और तापमान में भी गिरावट आने के आसार हैं। वहीं मंगलवार को तेलंगाना के बता दें सिरसिला शहर और राजन्ना सिरसिला जिले के कुछ अन्य हिस्सों में भारी बारिश हुई और ऐसे में सोमवार शाम से हो रही भारी बारिश की वजह से निचले इलाकों में पानी भर गया और सड़क नालों में तब्दील हो गए। इसकी वजह से यहाँ के सामान्य जनजीवन जो है पूरी तरह से ठप हो गया और मंगलवार को कुछ जिलों में सड़क संपर्क जो है वो पूरी तरह से टूट गया। तो ऐसे में मौसम विभाग ने एक बार फिर से जो है लगातार दिल्ली में होने वाली बारिश को लेकर अनुमान जताया है। 11 सितंबर तक बारिश जो है वो दिल्ली में हो सकती है। कोरोना वायरस से बचाव के लिए पूरे देश में स्वास्थ्य कर्मचारियों को टीके की बूस्टर डोज लगवाने पर विचार चल रहा है। ऐसे में केंद्र सरकार जल्द ही अंतिम निर्णय लेगी और मेडिकल जर्नल नेचर में प्रकाशित की गई कई देशों के वैज्ञानिकों के संयुक्त अध्ययन में कहा गया है कि कोरोना टीका लेने के बाद भी स्वास्थ्य कर्मचारी डेल्टा वेरिएंट के चलते संक्रमण की चपेट में आ रहे हैं। हालांकि ज्यादातर स्वास्थ्य कर्मचारियों में दोबारा संक्रमण के बाद गंभीर लक्षण नहीं दिखे हैं, लेकिन उन्हें आइसोलेशन में जाना पड़ रहा है। ऐसे में अध्ययन में शामिल रहे नई दिल्ली स्थित आईजीआईबी के निदेशक डॉक्टर अनुराग अग्रवाल ने कहा कि इस स्थिति की वजह से स्वास्थ्य कर्मचारियों की संभावित कमी को रोकने के लिए उन्हें जल्द से जल्द बूस्टर डोज देना जरूरी है। वहीं स्वास्थ्य मंत्रालय के एक वरिष्ठ अधिकारी के मुताबिक बूस्टर डोज पर वैज्ञानिक साक्ष्य कम होने के चलते भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद की एक टीम काम कर रही है। तो ऐसे में अब सभी स्वास्थ्य कर्मियों को कोरोना टीके की बूस्टर डोज देने की तैयारी जो है वो चल रही है। कश्मीर के एक तेईस साल के युवक ने घाटी से कन्याकुमारी तक की 3600 किलोमीटर की दूरी साइकिल से आठ दिनों में तय कर विश्व रिकॉर्ड बना लिया है। जी हां, मध्य कश्मीर के बड़गांव जिले के नरबल के रहने वाला युवक आदिल तली ने ये दूरी आठ दिन एक घंटे और सैंतीस मिनट में पूरी की है। आदिल ने इस साल 22 मार्च को सुबह करीब साढ़े सात बजे श्रीनगर के लाल चौक से प्रतिष्ठित घंटाघर से अपनी इस यात्रा को शुरू किया था और 30 मार्च को सुबह करीब 9 बजे कन्याकुमारी वो पहुंचे थे। ऐसे में आदिल ने कहा कि मैं एक साल के लिए साइकिल से कश्मीर से कन्याकुमारी जाने की योजना बना रहा था और मेरे एक दोस्त ने मुझे एक प्रायोजक से मिलवाया जिसने मुझे तैयार करने के लिए कहा, तैयारी करने के लिए कहा और विश्व रिकॉर्ड बनाने में हर संभव मदद का आश्वासन भी दिया। साथ ही मेरे कोच राजेश कौशिक ने मुझे इसके लिए प्रशिक्षित भी किया और महीनों के प्रशिक्षण के बाद मैंने पिछले साल नवंबर में गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड के लिए आवेदन किया और फरवरी के अंत में मेरा आवेदन स्वीकार कर दिया गया। तो ये कश्मीर का युवा जो है आदिल, उसने वर्ल्ड रिकॉर्ड बना लिया है और ऐसे में उसने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाकर आठ दिन में आठ दिन में साइकिल से जो है कन्याकुमारी की यात्रा जो है वो पूरी कर दी है। और ऐसे में वो लगातार बता रहा है कि उसने बहुत मेहनत की थी, इसके लिए उसके कोच की तरफ से भी उसे गाइड किया गया था और उसने अपना आवेदन दिया था, जिसके बाद उसका ये आवेदन स्वीकार किया गया और उसके बाद उसका जो वर्ल्ड रिकॉर्ड में नाम जो है वो दर्ज कर लिया गया। ऐसे में बता दें उसके कोच की तरफ से भी कहा गया है कि बहुत मेहनत उसने आदिल ने की थी और ऐसे में मार्च में ये यात्रा जो है आदिल ने पूरी की थी। और साथ ही आपको बता दें कि ये यात्रा पूरी करने के बाद आदिल जो है अब काफी खुश नजर आ रहे हैं। उत्तरकाशी के उप तहसील जोशियाड़ा में जिलाधिकारी मयूर दीक्षित की अध्यक्षता में तहसील दिवस का आयोजन किया गया। इस दौरान पानी, बिजली, सिंचाई, नहर, पैदल मार्गों आदि को लेकर कुल तिरपन शिकायतें पंजीकृत की गईं। आपको बता दें कि इस दौरान अधिकांश शिकायतों का जिलाधिकारी ने जिला स्तरीय अधिकारियों की मौजूदगी में मौके पर ही निस्तारण कर दिया और जिन समस्याओं का निस्तारण तहसील स्तर पर नहीं हो पाया उनका निस्तारण एक सप्ताह के अंदर करने के निर्देश भी संबंधित विभाग के अधिकारियों को दे दिए गए। आपको बता दें कि जिलाधिकारी मयूर दीक्षित हर रोज सुबह 10 बजे से दोपहर 12 बजे तक अपने कार्यालय पर आमजन की समस्याएं सुनते हैं और इसके साथ ही जिलाधिकारी के निर्देश पर जिले के सभी कार्यालयों में सुबह 10 बजे से दोपहर 12 बजे तक अधिकारी जनता की समस्याओं को सुन रहे हैं और शिकायतों का निस्तारण भी जो है वो कर रहे हैं। तो ऐसे में उत्तरकाशी में अधिकांश शिकायतों का मौके पर निस्तारण जो है वो किया जा रहा है और ऐसे में डीएम की अध्यक्षता में तहसील दिवस का आयोजन जो है वो किया जा रहा है। साथ ही बता दें जनता की जो समस्याएं हैं उनको लगातार सुना जा रहा है और इसीलिए ये निस्तारण तभी के तभी कर दिया जाता है कि आगे किसी भी तरह की जनता को परेशानी जो है वो ना हो सके। और इसी को लेकर डीएम जो है वो खुद अध्यक्षता में तहसील दिवस का, उनकी अध्यक्षता में तहसील दिवस का जो है आयोजन किया गया और ऐसे में अधिकांश शिकायतों का मौके पर ही निस्तारण किया गया ताकि जनता को किसी भी तरह की कोई परेशानी ना हो। इसको देखते हुए जो है वो इस आ, का आयोजन किया गया था तहसील दिवस का, ताकि कामकाज किस तरह से हो रहा है, जनता कितनी खुश है, जनता की परेशानियां किस तरह से जो है वो आ, उनका सुनवाई की जा रही है, इसको लेकर इसीलिए बता दें कि ये आयोजन किया गया। और ऐसे में डीएम ने इन सभी चीज़ों का ख्याल रखा, सभी चीज़ों की जानकारी ली कि किस तरह से लोग जो वहाँ पर परेशानी लेकर पहुँचते हैं उनकी समस्याओं का किस तरह से निस्तारण किया जाता है। और ऐसे में बता दें कि किस तरह से निस्तारण किया गया इसका खुद डीएम ने जायजा भी लिया।
पैरा ओलंपिक सिल्वर मेडल जीतने के बाद डीएम सुहास एलवाई का ग्रेटर नोएडा सूरजपुर कार्यालय पर स्वागत किया गया। जी हां, डीएम के स्वागत के लिए लोगों की भीड़ उमड़ गई और इतना ही नहीं, जिलाधिकारी कार्यालय बेहद ही अच्छी तरीके से सजाया गया था। इस दौरान ढोल बजाते हुए भी लोग नजर आए और जिलाधिकारी कार्यालय पर प्रशासन के कर्मचारियों ने उनका स्वागत किया। वहीं लोगों ने बड़े ही धूमधाम से सिल्वर मेडल विजेता जिलाधिकारी सुहास एलवाई का केक काटकर जीत की खुशी भी मनाई। ऐसे में डीएम के स्वागत में उमड़ी भीड़ सूरजपुर कार्यालय पर जो है उनका स्वागत किया गया और भारी संख्या में भीड़ जो है वो वहां पर उमड़ी थी। तस्वीरें आप देख सकते हैं किस तरह से डीएम को फूल मालाएं पहनाई जा रही हैं, बुके दिए जा रहे हैं, किस तरह से भव्य स्वागत उनका किया गया और ऐसे में ढोल नगाड़े जो है वहां पर बजते हुए नजर आए कार्यालय पर और ऐसे में भव्य स्वागत जो है वो डीएम का किया गया और इसी को देखने के लिए और स्वागत करने के लिए हजारों की संख्या में लोग वहां पर इकट्ठा हुए थे। इसी के साथ good morning india में फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News World India.